सबी दोस्तों को नमस्कार दोस्तों जैसा की देखा गया है कि कोविड वैक्शन लगने के बाद बहुत से भाईयों की संभोव में रूची बिल्कुल खत्म हो गई है तो ऐसे रूगी जगा-जगा से दवाईयां ले रहे हैं लेकिन उनको कोई बेनिविट नहीं हो रहा तो ऐसे रूगियों के लिए मैं बहुत ही अच्छा जोग बता रहा हूं आप अपने गर में ही इसका इस्तिमाल कर सकते हैं सबसे पहले आपने लेनी है परवाल पिश्टी लेनी है आपने पांच गराम सवर्नमक्षिक वसं पांच गराम मंदूर वसं पांच गराम तो यह आपकी 15 गराम दवायां हो गई इसकी आपने 30 पुडिया बना लेनी है एक पुड़ी सुवा विल्कुल खाली पेट लेनी है आमले के मरब्बे के साथ जमलाई के साथ एक पुड़ी शाम को चार-पांच बजे लेनी है तो इसके साथ साथ आपने पंसार से लेना है दातू पौश्टिक चूर्ण दातू पौश्टिक चूर्ण मनमांतरास और मकर्दवज बट्टी तो ये तीनों दवाईया आपने खाना खाने से 15-20 मिंट पहले हलके गर्म किये हुए दूर के साथ तो क्रोना की बज़ा से कोविड बैक्शन लगने की बज़ा से जा किसी और भी बज़ा से हो आपकी कर लें प्रवाल पिष्टी पांच ग्राम और मंडू उर्वसम पांच ग्राम स्वर्ण मक्सिक पांच ग्राम इसकी पुड़िया बना लेनी है आपने तीस एक पुड़ी सुबा खाली पेट मलाई के साथ एक पुड़ी साम को चार-पांच बजे और दात्तू पोश्टिक रहा को पुड़ी मख्रदवाज गुटि का एक गुड़ी मख्रदवाज गुटी का सभावर्ण जोफत नहीं लेनी है नौर्मल ही लेने कोई डिक्तत वाली बात नहीं है तो यह खाना-खाने से पहले एक उनकुने दूत के साथ और इसी तरह साम को एक खुरा का खाना-खा का जूस लें खटे फाड़ और खटे बदार्त मेंदे की बढ़े हुई चीजें फास्ट फूर्ड यह बिल्कुल त्याग दें और सुबह उठकर आप 2-3 किलोमेटर शेयर करें तो ज्यादा दवाईयों की जरूरत नहीं है आपको यह ग्रिलू इलाज आपको बिल्कुल ठीक कर देगा और जिसकी सीवाई को कोई ज्यादा ही समस्या हो कोई सभरन बड़ा जोग अच्छा जोग बनवाके जूज करना चाहता हो वो मेरे से संपर्क कर सकता है मेरे क्लीनिक एसे रोगियों के लिए दवाईयां दी जाती है हजारों रोगियों को हम ठीक कर चुके हैं कोई ऐसा रोगी नहीं है जो हमारे सामने जिसकी समस्या ठीक ना हुई हो क्योंकि हमारा 20 साल का तजरबा है इसी कारह के लिए तो हम अपना खुद का बनाया हुए आतुल सक्ती द बनाते हैं तो यह मेंगी योश्टियां में आपको ग्रेलू अगर किसी ने जूज करना है तो वहां पर नहीं बताता और जिसको समस्या ज्यादा ही हो वो मेरे से संपर्क कर सकता है तो चाहे तो वो दवाइया मंगवा ले चाहे हमारे क्लीन पर आके मिले तो इसका इलाज हम पर्मानेंटली तौर पर करेंगे जिनको समय का अब आब है बार बार जिनकी इंसल्ट हो रही है बेजती हो रही है और के सामने टिक नहीं पाते हैं कुछी समय लगता है ऐसे रोग्यों का समय जो है 15-20 मिन्ट तक हो जाता है बशारते कि उनको हमारी कलीनिक पे हर महीने 10-15 ग्राम सवर्नबासम ही लग जाती है खाली सवर्नबासम तो अच्छी दवाईयां देते हैं हम 100% हमारी दवाईयों की गरंटी होती है जो आपको कागज पे लिखके देंगे बही दवाईयां हम आपको देंगे अगर उस दवाई में कोई 10% भी फर्क निकलाए तो हम आपको दुगणी कीमत के पैसे बाफस करेंगे तो कोई शंका नहीं है कोई डिक्कत नहीं है अगर आप कोई दवाईय लेना चाहते हैं तो निसंकोच हम से संपर्क कर सकते हैं जो बड़े-बड़े सेक्स के नाम पे क्लीनिक चल रहे हैं वह सिर्फ ब करंटी है सौ की नहीं सौ नहीं बलकि 200 प्रसेंट करंटी है और कोई भी समस्या आपको हो टाइमिंग कम हो अरेक्शन ना आता हो सुक्राणों की समस्या हो दात हो नाइट फाल हो आप अपना इलाज तसल्ली से करा सकते हैं तो इतनी बातें आप से शेर करता हुआ अभी लाएं और अपना इलाज वह अच्छे तरीके से क्राव सके परावपर तरीके से क्रासके क्योंकि लोग ऐसी समस्याen से डरकर और आज गल आत्महत्या तक कर रहे हैं तो आत्महत्या जा माड़े वचार बोरे वचार सोचने कि आपको बिलकُल वी नहीं है हम बैठे हैं आपकी समस्या को सॉल्व करेंगे हमारी दवाई की पूरी तसल्य होगी किसी किसम का कोई दोखादड ही नहीं होगा तो आपनी संकोच हम से संपर्क कर सकते हैं हमारा पता है प्रैक्टिकल आजरवेदा गाउं बबनपूर तहसील रतिया जला फत्याबा यह जो गाउं है जाखड से 20 किलोमेटर रतिया से 15 किलोमेटर ब्रेटा से 12 किलोमेटर तो यह बीच में गाउं पड़ता है बास्टेंड पे हमारा करीनिक है तो अगर किसी ने आना हो जादवाई मंगवानी हो तो निनानमे नौसोच चौवी टेपल नाइन टूबोर सेवन सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आप सभी ने इस वीडियो को अंत तक देखा है इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद जल्द मिलते हैं आपसे कोई नया वीडियो लेकर